हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। आप कैसे हो? आई होप अच्छे हो और मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आई हूँ सर्दियों में। बहुत ही हेल्दी होगी हमारे लिए, बच्चे हो बड़े हो सभी को बहुत पसंद आएगी। और इसके साथ हम एक चटपटा सा रायते की भी रेसिपी लेके आए हैं जो बहुत ही फेमस रायता है। तो सबसे पहले हमने ये मेथी ले ली है। मेथी हमें छोटी वाली लेनी है, ज़्यादा पकी हुई मेथी नहीं लेनी है। और इस तरह की हम पत्ते पत्ते लेंगे और इस तरह मैंने ये छोटी छोटी मेथी निकाल ली है और जो बड़ी थी उन पे से मैंने पत्ते तोड़ लिए हैं। तो इस तरह हमने मेथी ले ली है और इस मेथी को हम पहले धोएँगे। धोने के बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। तब तक हम इसे काटने के बाद नहीं धोएँगे। और इस तरह सारी मेथी को तोड़ लूँगी जितनी भी हमें चाहिएगी और इसकी हम भुंजिया बना लेंगे। ये भी हम वेस्ट नहीं जाने देंगे और इसकी भुंजिया बनाएँगे जो हमारी सब्जी में काम आ जाएगी। मेथी हमारे लिए सर्दियों में ज़रूर खाना चाहिए, बहुत ही हेल्दी होती है मेथी। मेथी गर्म होती है तो सर्दियों में इसका हमें भरपूर फ़ायदा उठाना चाहिए। चलो हम इसको काट लेते हैं, तब तक हम इसको एक मसाला तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने पाँच से सात लहसुन की कलियाँ ली हैं और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, कुछ ली हैं हरी मिर्च और तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर लेंगे। अब हम जिससे अदरक कूटते हैं उसमें डालकर और इसको दरदरा कूट कर तैयार कर लेंगे। और इस तरह मैंने ये कूट ली है, इसे हम एक बर्तन में करते हैं और हम अपनी मेथी की तरफ चलते हैं। मेथी इस तरह मैंने काट कर तैयार कर ली है, ज़्यादा बारीक नहीं काटनी है। और इस तरह हम काट कर कर ली है तैयार। मैंने काटने से पहले ये धो भी ली थी। तो अब हम इसकी तैयारी करते हैं। यहाँ पर जो हमने मसाला कूट कर रखा है वो इसमें डाल देंगे। और यहाँ पर दो चम्मच लेंगे दही। ये मेरे खट्टे वाला है तो मैंने कम लिया है, अगर आपके पास खट्टा नहीं है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, दो की जगह तीन चम्मच। अब यहाँ पर मैंने एक कटोरी भर के आटा ले लिया है और इसमें दो बड़े चम्मच मैंने बेसन डाल दिया। इससे हमारी रेसिपी में बहुत ही अच्छा सौंधापन आएगा और बेसन हमारे लिए हेल्दी है तो है ज़रूर डालना चाहिए। एक चम्मच अजवाइन ली है जो क्रश करके डाली है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। थोड़ी सी हल्दी डाल ली, हल्दी भी हमें सर्दियों में बहुत ही फ़ायदेमंद है तो हल्दी हल्दी भी हमने यूज करी है। अगर आप नहीं खाते हैं तो नहीं डालें। और इसमें एक चम्मच मैंने डाल लिया है कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ी सी हींग डाल ली है। कुटी हुई मिर्च की जगह आप पाउडर भी डाल सकते हैं। एक चम्मच मैंने धनिया डाल दिया है और टेस्ट अनुसार नमक डाल लेंगे।
अब इसमें हमने कटा हुआ हरा धनिया भी डाल दिया है। सर्दियों में आ रहा है तो ज़रूर डालें, इससे हमारे टेस्ट दुगना हो जाता है। अब इसमें हम दो चम्मच ऑयल डालेंगे और ऑयल डालकर हम इसे अच्छी तरह मिलाएँगे। हमें पानी अभी नहीं यूज़ करना है, इससे ही हम इसे गूंदेंगे। आगे हम देखेंगे हमें पानी लगेगा या नहीं, क्यों हमने दही भी डाला है और मेथी में अपना भी मॉइस्चर होता है तो उससे भी आटा हमारा थोड़ा गीला हो जाएगा। अब इस तरह ये मैंने मिलाकर तैयार कर ली है। अब इसमें हम थोड़ा सा आटा और डाल लेते हैं। मेथी हमारी ज़्यादा है, आटा कम है तो मैंने डेढ़ कटोरी आटा लगा लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे गूंदेंगे। पानी को एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही हम इसे गूंद कर तैयार करेंगे। ज़्यादा हमें मुलायम भी नहीं गूंदना है और ज़्यादा हार्ड भी नहीं गूंदेंगे। हमें मीडियम कंसिस्टेंसी का आटा गूंद कर तैयार करना है। इस तरह ये आटा गूंद कर तैयार है। अब हम इसे रेस्ट के लिए छोड़ते हैं, तब तक हम एक अगली तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने आधा कप दही ले लिया है और दही को इस तरह फेंट लेंगे और इसमें हमें लम्स नहीं चाहिए तो दही को खूब अच्छी तरह फेंट लेंगे और थोड़ा सा हम पानी डालेंगे क्योंकि गाढ़ा दही है मेरा, तो इस तरह थोड़ा पानी डालकर अब ये मैंने फेंट कर तैयार कर लिया। एक मैंने मीडियम साइज़ का प्याज लिया है जो बारीक बारीक काट लिया है और थोड़ी सी लिए धनिया की पत्ती। अब इन्हें डालकर हम इसे मिला लेंगे और ये मिलकर तैयार है। अब इसमें आधा चम्मच काला नमक डाला है, थोड़ा सा डालेंगे वाइट नमक, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इस रायते में। और ये मसाले मैंने मिलाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इसकी तड़के की तैयारी करते हैं। और ये थोड़ा सा ऑयल ले लिया है और एक चम्मच जीरा ले लिया है, इसे हम तड़कने देंगे। और थोड़ी सी हींग लिए, हींग, हींग और जीरे को थोड़ा सा जला लें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च का पाउडर लिया है और ये तड़का भी लग गया है। अब इसे भी हम मिला लेंगे। इस रेसिपी के साथ इस रायते का बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन बैठता है, तो आप इस रायते को ज़रूर बनाएँ। अब यहाँ अपना आटा देख लेते हैं। आटा खूब अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब यहाँ पर मैंने थोड़े से हाथ चिकने कर लिए हैं और इस तरह इसे गूंद लिया है। अब हम इसे हटाते हैं और यहाँ पर लेते हैं इस तरह का कोई भी चकरा ले सकते हैं, जो भी आपके पास है वो ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने ले लिया, इस पर थोड़ा सा सूखा आटा लगाएँगे और इस आटे को इस तरह चिकना करेंगे। इसके हम बनाएँगे लोइयाँ। लोइयाँ आप अपने हिसाब से छोटी बड़ी बना सकते हैं और इस तरह लोइयों को चिकना कर लेंगे।
ये बहुत ही पसंद आएगी। अगर आपने एक बार बना ली इस रेसिपी को तो आप इसका स्वाद नहीं भूल पाएँगे। सर्दियों में बहुत ही फ़ायदेमंद है मेथी, ज़रूर खाना चाहिए। जिनके कमर में दर्द रहता है और सर्दी बहुत ज़्यादा लगती है तो उन्हें ये हफ़्ते में तीन चार बार ज़रूर खाना चाहिए। अब इस तरह से मैंने बेल कर तैयार कर ली है और इतना पतला हमें रखना है, इससे ज़्यादा हम इसकी थिकनेस नहीं रखेंगे। और इस तरह इसे बेल कर तैयार कर लिया है। अब हम इसे एक प्लेट पर रख लेते हैं और दूसरा भी इसी तरह बेल कर तैयार कर लेते हैं। आप इसे फटाफट बनाकर खिला सकते हैं, बच्चे को सुबह टिफ़िन में दे सकते हैं, लंच में भी खा सकते हैं, शाम को भी खा सकते हैं, बहुत ही पसंद आएगा। और इस तरह मैंने ये इतने सारे बेलकर एक साथ तैयार कर लिए हैं। अब हम एक अगली तैयारी करेंगे और इसमें मैंने सूखा आटा लगाया है तो ये आपस में चिपकेंगे भी नहीं। और यहाँ पर मेरा तवा गरम होने रख दिया है, गैस मैंने चालू कर दी है। हम मीडियम गैस पर ही इसे सेकेंगे, लो और टू मीडियम गैस पर। अब हमने इस पर डाल दिया है और इसे हल्का सा नीचे से ब्राउन होने तक हम इसका इंतज़ार करते हैं। ये नीचे से थोड़ा सा पक गया है तो इस तरह हम इसे पलट देंगे। अब इस तरह हम अलट पलट कर इसे सेकेंगे। अब इस पर हम लगाएँगे थोड़ा सा ऑयल, ज़्यादा ऑयल नहीं लगता है, बस एक चम्मच में ही ये सिक कर तैयार हो जाएगा। अब हम इसे थोड़ा सा दबा दबा कर सेकेंगे, जो मेथी हमारी कच्ची है तो अच्छी तरह ये सिक जाए। और इस तरह ये सिक कर तैयार है। और अभी मैं एक और सेक कर दिखाऊँगी कि कितनी जल्दी सिक कर तैयार हो जाते हैं। कलर भी बहुत अच्छा आया है और खाने में इतने सॉफ्ट कि ये बिना दांतन वाला भी ये खा सकता है। और इस तरह ये सिक कर तैयार है, दूसरा भी इसी तरह हम सेक लेंगे। इस नाश्ते को ज़रूर बनाकर देखें, ये बहुत ही पसंद आएगी और ये सर्दियों की फेवरेट रेसिपी है मेरे घर तो ये डेली ही बनते हैं, एक आध दिन छोड़कर, नहीं तो डेली से ही बनते हैं। और बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं और इसके साथ ही जो रायता बनाया है वो तो इसमें चार चाँद ही लगा देता है। और इस तरह मैंने दूसरा भी सेक कर तैयार कर लिया है, बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होंगे। और इस तरह ये बनकर तैयार हैं। अगर मेरी वीडियो पसंद आए आपको तो इसे लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें। और इस तरह ये इतने सारे बनकर तैयार हैं। डेढ़ कटोरी में ये हम चार से पाँच लोगों का नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। और।
आप इसे एक बार ज़रूर बनाना मेरे कहने से। और अभी मैं आपको दिखाऊँगी कितने सॉफ्ट बनकर तैयार हुए हैं कि आपको बहुत ही पसंद आएँगे। आप देख पा रहे हो कितने सॉफ्ट बने हैं। गर्मा गर्म इसे सर्व करें और आपकी तारीफ़ में चार चाँद लग जाएँगे। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। चलो चलते हैं, मुझसे अब वेट नहीं हो रहा है और इसका हम टेस्ट लेते।